दोस्तों वास्तों सास्त के अनुजार घर में लगाने के लिए कई ऐसे सो प्लांट हैं जो ना सिर्फ खोबसूरती प्रदान करते हैं बलकि कई तरह से मनुस्य की रच्छा भी करते हैं इनका हमारे जीवन में अतेंत महत तो बताया गया है हम सभी अपने घर को सुंदर बनाने के लिए अलग-अलग तरह के पौधों को लगाते हैं कि पौधे हमारे घर को सुंदर बनाने के साथ घर की वातावरण को भी सुद्ध बनाए रखते हैं वास्तों सास्त के अनुजार कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो घर परिवार के मौर पंके हम सभी में से जादतलों इसे विद्या के पाउधय के नाम दे जानते हैं धार्विक सास्त्रों के अंसार घर में मौर पंकी की पाउध की जोड़े में लगाने सी ये घर करिवार के लिए दो große होता की कि पॉद यह फायानि का तरीका ओ मौर पंकी नश्ट होती है साथी घर के लोगों के बीज तनाव के सिति पैदा नहीं होती परिवार में सद्भावनार सहयोग बना रहता है और मन मुटाव खतम होता है मोरपंकी के पौदर में तिन साकरात्म कुर्जा होती है यदि इसको घर में जोड़े में लगाया जाए तो यह घर के सद्भावनार सहयोग करता है साथी इसको घर में लगाने से घर के सद्भावनार के प्रतिमन एकागर होता है बच्चों का दिमाग देज होता है और पढ़ाई में दिलचस्पी बढ़ जाती है वहीं वास्तुसास के अनुसार मोरपंकी का पौदा घर पर आने वाली विपत को भी घर में प्रवीश नहीं करने देता यह घर में सुकसांती बनाये रखता है और घर के सदस्थियों को आर्थिक लाप भी पहुंचाता है यदि आप मोरपंकी का पौदा घर में लगाने जा रही हैं तो इस एक बात का हमीशा ध्यान रखें कि इस पौदे को अकेली ना लगाकर हमीशा जोड़े में लगाएं माना जाता है कि ऐसा करने से दाम पत्ते जीवन सुकी बना रहता है मोरपंकी के पौदे को विकास के लिए सोर की रोशनी की जरूरत होती है इसलिए इस पौदे को घर के उत्तर दिसा में इस तरह से लगाएं कि हापर धूप लग सके एक अन्य मानिता की अनुसार या पौधा घर की सदेस्तियों को रोगों से भी बचाय रखता है इसलिए जब भी मोर पंकी का पौधा सुक जाए तो घर में तुरंद दूसरा पौधा लगा दें